हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे चैनल इंडियन अफेर्स पर दोस्तो बाइजूस के लिए पिछला कुछ समय बिलकुल भी ठीक नहीं रहा है पिछले कुछ टाइम से बाइजूस अक्सर ही न्यूज में रहा है पर इसके पीछे के रीजन्स अच्छे नहीं रहे हैं और अब एक बार फिर से बाइजूस अटेंशन का सेंटर बना हुआ है इस बार भी रीजन काफी बुरा है दरसल NCPCR यानि की नाशनल कमिशिन फोर प्रोटेक्शन ओफ चाइल्ड राइट्स ने कमपणी के CEO बाइजू रविंदरन को 23 दिसंबर को एक मीटिंग के लिए समन बेचा है अब आप सोच रहे होंगे कि NCPCR का बाइजूस से क्या लेना देना जो उन्होंने उन्हें इन परसन मीटिंग के लिए बुलाया है तो दरसल बाइजूस पर कोर्सिस की हार्ट सेलिंग और मिस्सेलिंग की माल प्रैक्टिस का इलजाम लगा है NCPCR ने रविंदरन को जो नोटिस भेजा है उसमें लिखा गया है कि कमिशन चाहता है कि आप कमिशन के सामने बाइजूस द्वारा बच्चों के लिए चलाय जाने वाले सभी कोर्सिस की फी डीटेल स्ट्रक्चर और उन कोर्सिस में करंटली इन्रोल्ड बच्चों की संख्या बाइजूस की रिफर्ण पॉलिसी और एक वालिड एडटेक की रूप में बाइजूस के रेकगनेशन के लिए जितने भी लीगल डॉक्यूमेंट्स है उन सब के साथ अपियर हो NCPCR के चेर परसन प्रियांग कानुन गो ने ट्यूजडे को कहा कि वो कमपणी को उसकी रॉंग सेलिंग प्रैक्टिस के लिए गवर्मेंट को रिपोर्ट करतेंगे उन्होंने कहा कि बाइजूस फर्स जन्रेशन लर्नर्स को टार्गेट कर रहा है हम लोग एक्शन इनिशियेट करेंगे और एक रिपोर्ट बना कर गवर्मेंट को लिखेंगे कानुन गो ने बताया कि एलेजिडली बाइजूस बच्चो और उनके पेरेंट्स के फोन नंबर्स खरीद रहा है और उन्हें अपने कोर्सिस खरीदने के लिए धमकी दे रहा है उन्होंने का कि हमें पता चला है कि कैसे बाइजूस बच्चो और उनके पेरेंट्स के फोन नंबर्स खरीद कर उन्हीं फॉलो कर रहा है और उन्हें धमकी दे रहा है कि उनका future खराब हो जाएगा कमिशन ने मीडिया को ये भी बताया कि वो बाईजूस के अगेंस्ट कमिशन के Protection of Child Rights Act 2005 के Section 14 के according action लेंगे वही दूसरी तरफ बाईजूस ने ऐसे किसी भी allegation के सचोनी से साफ मना कर दिया है बाईजूस के एक spoke person ने कहा कि बाईजूस ऐसे किसी भी allegation को strongly deny करता है जिसके according हम students के database को खरीदते हैं हमने कभी ऐसा कोई database नहीं खरीदा है और हम आशा करते हैं कि media ऐसे baseless और unsubstantiated allegations लगानी से बचेगा उन्होंने आगे कहा कि 150 million registered users को देखते हुए हमें database खरीदने या बाहरी database को use करनी की जरूरत ही नहीं है उन्होंने कहा कि हमें न तो कभी जरूरत होती है और ना ही हम कभी cold calls करते हैं इसलिए ऐसा किसी भी allegation को हम strongly refuse करते हैं दोस्तो इस बारे में आपकी राय हमारे सथ जरूर शेयर कीचिए और ऐसी नई वीडियो के लिए चैनल को like, share और subscribe करना बिलकुल मत भूलिए